Hey guys, this is Monika Singh and welcome back to our channel. कैसे हैं आप सभी? देखिए, इसमें आज हम देखेंगे वीडियो में B.Ed. 2nd Year के assessment for learning and environment education आपका इस बार जो पेपर हुए हैं 2022 के उन्हें, ठीक है, तो उसका रिव्यू लेंगे एक बार थोड़ा सा। और भी ये वाली वीडियो अपलोड करने में टाइम हो गया ज़्यादा, खैर फिर भी देख लेते हैं हम। तो आपका जो पेपर आया है वो आया तो पूरा सिलेबस में से है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो कमी लगी, देखेंगे अभी कि क्या-क्या है वो। assessment for learning में तो शैक्षिक मूल्यांकन पूछा गया, अधिगम शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में किस प्रकार सार्थक है, मूल्यांकन प्रक्रिया के पद पूछे गए। आगे आपका विकल्प आधारित क्रेडिट व्यवस्था CBCS, ये पहले वैसे शॉर्ट में आया है लेकिन यहाँ पर लॉन्ग में पूछा गया है और उसके किस प्रकार कार्य करती है पूरा वर्णन पूछा गया है, ठीक है। क्वेश्चन अच्छा था, दोनों ही सिलेबस में से हैं। आगे प्रमापीकृत परीक्षण या मानकीकृत परीक्षण एक ही बात है, उसकी परिभाषा विभिन्न पद लिखने थे और साथ में आपको या तो गुणात्मक साधन या गुणात्मक उपकरण, ठीक है, टूल्स लिखा हुआ है तो साधन या उपकरण एक ही बात है, वो बताने थे, उनमें से किसी एक के बारे में अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन करना था। आसान था ये, सेकंड वाला आप आराम से कर सकते थे, ठीक है। आगे अचीवमेंट टेस्ट क्या है ये बताना है और एक ब्लूप्रिंट तैयार करना था, ठीक है, प्रीवियस ईयर में से आया क्वेश्चन। आगे प्रमाणिक विचलन क्या होता है, स्टैंडर्ड डेविएशन, और कल्पित उदाहरण की सहायता से अवर्गीकृत प्रदत्तों तथा वर्गीकृत प्रदत्तों से प्रमाणिक विचलन को ज्ञात करने की प्रक्रिया का वर्णन पूछा है। अच्छा, स्टैंडर्ड डेविएशन अभी तक आपका शॉर्ट में आता था, तो यहाँ पे दो ऐसे टॉपिक्स लिए गए हैं जो शॉर्ट में पूछे जाते थे, एक तो CBCS choice based credit system और दूसरा ये स्टैंडर्ड डेविएशन जो इस बारी लॉन्ग में भी आया है, ठीक है। हालाँकि अगर नहीं भी करना चाहे वाला तो ऊपर ये जो अचीवमेंट टेस्ट है ये तो आपका प्रीवियस ईयरली भी कई बार पूछा गया है, तो ये कर सकते थे। चलिए अगर लघु में हम देखें, अच्छा एक और चीज़ जो ज़रा सी रह गई, देख लें उसे एक बारी कि आपका जो पैटर्न है अगर आप देखेंगे, एक सेकेंड, हाँ शॉर्ट का हम सेक्शन बाद में देखेंगे, पहले ये चीज़ देख लें जो छूट गई हमारी बताने से कि आपके डिस्क्रिप्टिव आंसर टाइप क्वेश्चंस जो आए थे वो पैटर्न इस बारी कुछ चेंज हो चुका है और होप सो आगे के सालों में भी पैटर्न यही रहेगा। अभी से पहले आपका जो 19 का अगर पेपर देखें, 19 और 18 का जो सेकंड ईयर का ये असेसमेंट का पेपर हुआ है वो 80 नंबर का हुआ है, लेकिन ये वाला जो पेपर है 2022 में वो 40 नंबर का हुआ है, ठीक है, 3 घंटे का लेकिन 40 नंबर का। अच्छा क्या चेंज आया यहाँ पे, तीनों क्वेश्चन तो लॉन्ग में करने थे लेकिन आपके शॉर्ट और वेरी शॉर्ट में जो चॉइस है उसमें अंतर पाया गया, ठीक है। और आई आई होप कि आगे जो साल आएँगे आपके नेक्स्ट सेशन जो होगा, ठीक है, सेकंड ईयर के जो एग्जाम होने हैं उसमें भी पैटर्न यही रहेगा, सभी पेपर आपके अब 40 के ही होंगे, ठीक है। यहाँ चॉइस बहुत ज़्यादा अच्छे से मिल गई कि 8 क्वेश्चन थे उसमें से कोई 2 करने थे, ठीक है, कोई 2 करने थे, 4 नंबर का एक पेपर, एक क्वेश्चन हो गया, एक आंसर हो गया और 8 नंबर का ये सेक्शन हो गया, ठीक। अच्छा तो यहाँ पर कौन कौन सा आया है, रिलेबिलिटी ऑफ टेस्ट, विश्वसनीयता कर सकते थे, लंबाई से विश्वसनीयता का क्या संबंध है बता सकते हो। पद विश्लेषण अच्छा क्वेश्चन है। सीसीई अच्छा है। सहसंबंध गुणांक ज्ञात करने की स्थान क्रम अंतर विधि बता सकते हैं। स्पीयरमैन की जो विधि है या फॉर्मूला वो लिखना था, ठीक है, वो उसके बारे में बता सकते थे। अच्छा, आगे आपका निबंधात्मक परीक्षा के प्रमुख दोष बता सकते हैं, ठीक है ना। शिक्षा में केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों का क्या उपयोग है, केंद्रीय प्रवृत्ति कौन सी माप है, माध्य, मध्यांक और बहुलक, उनका उपयोग बताना था, ठीक है। आगे परसेंटाइल रैंक के बारे में पूछा और उसके कैलकुलेशन पूछिए कैसे करते हो। उसके बाद खुली पुस्तक परीक्षा प्रणाली पूछी है जो कि पहले भी पूछी जा चुकी है, तो अच्छे क्वेश्चन दिए थे। आगे अति लघु देखें तो यहाँ आपके दस क्वेश्चन आए थे जिसमें से आपको चार करने थे, ठीक है। तो यहाँ भी चॉइस अच्छी मिल गई जिसमें देखिए मापन के दो कार्य बता सकते हैं, मापन के अंतराल स्तर की दो विशेषताएं बतानी थी, इंटरवल स्केल, चार मापन के अंतराल थे ना, ठीक है, अलग अलग स्तर थे अंतराल स्तर, तो उसमें से एक इंटरवल स्केल के बारे में पूछा है। आगे वस्तुनिष्ठ परीक्षणों के दो दोष पूछे हैं, वैधता का प्रकार पूछा है, वर्गीकृत आंकड़ों, आंकड़ों से माध्यमिक, माध्यिका निकालने का सूत्र, सहसंबंध के प्रकार, मानकों को परिभाषित करना था, ग्रेडिंग प्रणाली की दो विशेषताएं, हिस्टोग्राम के लाभ रिपीट हुए और फॉर्मेटिव समेटिव असेसमेंट या टेस्ट, इसका अंतर पूछा था। तो ये पेपर काफ़ी अच्छा आया, ठीक है, लेकिन एक कमी ये कि यहाँ कोई भी न्यूमेरिकल नहीं पूछा गया। न्यूमेरिकल पूछा जा सकता था जिससे कि लॉन्ग काफ़ी अच्छे बन जाते। शॉर्ट में भी पहले भी न्यूमेरिकल्स आए हैं लेकिन इस बार नहीं दिया गया है, ठीक है, जो कि इसमें ये मुझे कमी लगी। आगे अगर हम देखें एनवायरनमेंट, तो वहाँ तो बड़ी ही दिक्कत थी। देखें कि क्या यहाँ पेपर वही चालीस नंबर का तीन घंटे में, डिस्क्रिप्टिव आपका तीनों करने थे, आठ नंबर का एक क्वेश्चन, चौबीस नंबर का ये सेक्शन। तो यहाँ देखेंगे सबसे पहली मिस्टेक प्रिंटिंग की, ठीक है, यहाँ जो ये प्रिंट किया गया है पेपर बहुत मिस्टेक है इसमें। देखिए किस तरीके से लिखा हुआ है, explain ecosystem structure and functions, पारिस्थितिकी तंत्र, इसकी संरचना एवं कार्यों को समझाइए, ठीक है। व्हाट इज बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता क्या है, describe its importance and threats to it, महत्व और खतरों का वर्णन कीजिए। सही है, कर सकते हैं, अच्छे क्वेश्चन थे, सिलेबस में से हैं। लेकिन यहाँ देखेंगे describe the exploitation effect of mineral resources on man and environment, suggest its remedies, ठीक है। क्या पूछ रहे हैं ये कि मिनरल रिसोर्सेज के जो एक्सप्लॉइटेशन के इफेक्ट हैं, है ना। यहाँ देखिए खनिज संसाधनों के दोहन प्रभाव का मनुष्य एवं पर्यावरण के संदर्भ में वर्णन कीजिए। बहुत अजीब सा मतलब लैंग्वेज लिखी हुई है, ठीक है। तो यहाँ ये मिस्टेक थी पेपर के अंदर और आए पूरे पेपर में कहीं ना कहीं ऐसी ऐसी मिस्टेक्स देखने को मिली। अच्छा, ये थोड़ा सा डिफरेंट आ गया क्वेश्चन यहाँ पर, आज विश्व भोजन की समस्या का सामना क्यों कर रहा है, तो ये अपने कारण अपने अकॉर्डिंग देने थे, मतलब सीधा सीधा क्वेश्चन नहीं पूछा गया। आगे आपदा प्रबंधन की पर्यावरणिक पर्यावरणीय प्राथमिकता की महत्ता दी जा रही है, क्यों, समाज में इसे प्रोन्नत करने के संबंध में विद्यालयों की भूमिका बता सकते थे, विद्यालय की भूमिका यहाँ पर। और यहाँ नीचे पूछी गई है पर्यावरणीय संरक्षण एवं सहनीय विकास के संदर्भ में विद्यालय की भूमिका, सिलेबस में से ही टॉपिक है। लघु को अगर देखें तो आठ में से यहाँ चार करने थे।
समाज में प्रत्येक को पर्यावरणीय जागरूकता की आवश्यकता की विवेचना कीजिए। थोड़ा सा घुमा के क्वेश्चन पूछ लिया गया है ना, जैसे कह सकते हैं पहले जितने सीधे सीधे क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे पिछले सालों में, उस तरीके से नहीं पूछा गया है इस बारी, ठीक है। जल संकट में है, इस पर चर्चा करनी है। मतलब अब की बार का जो पेपर था काफ़ी ज़्यादा ऐसे क्रिटिकल थिंकिंग पे था, जो कि आप अगर सोच पा रहे हैं तो अच्छे से लिखेंगे, वरना यही बैठ के सोचते रह जाएंगे कि करें क्या इसमें, ठीक है ना। आगे खाद्य जाल सीधे पूछा गया, लिख सकते हैं। अनुपयोगी पदार्थों के अपघटन के संकट का संकट का वर्णन, फिर से वैसा ही क्रिटिकल थिंकिंग के लिए कि सोचो विचारो तब इसको लिखो। आगे डिफॉरेस्टेशन, वनोन्मूलन के चार कारण, सीधा पूछा गया, ठीक है। आगे यहाँ पर अभी तक पर्यावरण शिक्षा प्रदान करने की विधि सेमिनार के बारे में उल्लेख करवाया है, जबकि अब से पहले जो क्वेश्चन आए थे वो पूछे गए थे कि पर्यावरण शिक्षा के क्या आपके कार्यक्रम हो सकते हैं या फिर क्या उपाय हो सकते हैं ना, एक तरीके से किस किस तरीके से कर सकते हैं। तो उसके अंदर थे काफ़ी सारी चीज़ें कि पर्यावरण शिक्षा या जागरूकता के लिए हम ये ये काम कर सकते हैं, कार्यक्रम कर सकते हैं, प्रतियोगिताएं कर सकते हैं, सेमिनार कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे इस तरीके से पूछा गया है पहले भी, लेकिन यहाँ सीधे सीधे सेमिनार का उल्लेख करवाया है। आगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ये सहनीय विकास, सतत विकास तो होता है, बुक के अंदर एक जगह टिकाऊ विकास भी लिखा हुआ है, लेकिन ये सहनीय विकास काफ़ी अटपटा सा मतलब इन्होंने बता दिया, लेकिन सस्टेनेबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट सीधे सीधे सतत विकास होता है, ठीक है। आगे जेनेटिक डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी के टाइप्स हैं तीन, उसमें से एक है जेनेटिक, एक है आपका आई थिंक स्पीसीज या फिर जीन्स जेनेटिक्स डाइवर्सिटी, ऐसा कुछ है, है ना। अनुवांशिक विविधता है, जाति विविधता है, और एक ती, तीसरी और है जो अभी दिमाग में से निकल रही है। तो ये यहाँ पर ये प्रकार ना पूछ के सीधा सीधा उसका नेम दे दिया कि ये वाली विविधता के बारे में आप बताइए। अच्छा, वेरी शॉर्ट को देखें, टेन में से एट करने थे। वर्षा फसल, अब देखिए यहाँ पे फिर से मिस्टेक, वर्षा जल फसल ये क्या होता है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग, वर्षा जल प्रबंधन है या संग्रहण है, ठीक है। नीचे तो ये गलत लिखा हुआ है, इसका मीनिंग ये है ही नहीं। फिर आगे पूछा है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट, ये अच्छा पूछा है, पहले अभी तक ये शॉर्ट वेरी शॉर्ट में आ सकता था, लेकिन यहाँ पे सीधा ये पूरा इसके बारे में लिखने के लिए दे दिया, हालांकि सिलेबस में से ही है, कुछ अलग से नहीं है। आगे रीन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज के बारे में पूछा है, ठीक है। ये एक बड़ी बात कि अब की बार में कोई भी टिक द करेक्ट है या ट्रू फॉल्स है या फिल इन द ब्लैंक्स है, कुछ भी नहीं आया एक दो के अलावा। जैसे कि यहाँ पे एनवायरनमेंट डे पूछ लिया गया है। अब देखिए यहाँ पे फिर से आपकी समझ के ऊपर पूछा गया है कोविड नाइन्टीन का पूर्ण रूप, जबकि बुक में ऐसा आई थिंक नहीं दिया हुआ है मे बी, है ना, क्योंकि कोविड तो बाद में आया है। अच्छा, कोरोना पीड़ित रोगियों के लिए कौन सी गैस की आपूर्ति संकट है, आपूर्ति का संकट होता है, है ना, ये पूछा गया है। तो ऑक्सीजन आप जानते हैं। आगे ग्लोबल वार्मिंग से संबंधित परिभाषा पूछी, कोरोना वायरस से बचने की तीन सावधानियां लिख सकते थे, डेली पढ़ रहे हैं ना कोरोना जब से आया जब से ही, ये क्या क्या करना है, दूरी रखनी है, सैनिटाइज़र यूज़ करना है, मास्क पहनना है, ठीक है ना। आगे फिर से आपका रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज में से आया कि नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज के नेम बताइए और डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म बताइए, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। ठीक, आपके हिसाब से आप पेपर कैसा था बताइए और कैसा हुआ आपका पेपर, ठीक है। और बाकी आगे सेकंड ईयर तो आप आराम से फ्री हो गए, अगर प्रैक्टिकल कोई प्रैक्टिकल के लिए कोई डेट आएगी तो आपको बता दी जाएगी, नोटिस आपके लिए अपलोड हो जाएगा, ठीक। इसके अलावा कोई भी क्वेरी हो तो पूछ सकते हैं। हालांकि अभी एक पीपीटी के लिए वीडियो अपलोड करनी है, आप में से पूछा गया है पीपीटी पर एक वीडियो बनाने के लिए, तो अगर वो ज़रूरत है आपको तो वो देख सकते हैं, नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, तो उसके लिए नोटिफिकेशन ऑन रख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching.